नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। रुक करेंगे दिन भर की बड़ी खबरों की ओर। Supreme Court ने वेब पोर्टल, यूट्यूब चैनल और Social Media में चलने वाली फर्जी खबरों पर चिंता व्यक्त की है। एक मामले की सुनवाई के दौरान आज Supreme Court ने कहा कि इस तरह की मीडिया पर कोई नियंत्रण नहीं है और वहां बिना किसी जिम्मेदारी के आम लोगों, जजों और संस्थानों को बदनाम करने वाली खबरें चलाई जाती हैं। Supreme Court तबलीगी जमात वाले मामले में मीडिया रिपोर्टिंग के सांप्रदायिक और झूठा बताने वाली याचिकाओं पर सुनवाई कर रहा था। इस दौरान इस मामले में पहले कोर्ट सरकार से ये कह चुका है कि उसे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए फेक न्यूज फैलाने वालों पर नियंत्रण की व्यवस्था बनानी चाहिए। आज सरकार की तरफ से जवाब दाखिल करने के लिए कुछ और समय की मांग की गई है। इसी दौरान कोर्ट ने यूट्यूब चैनल और Social Media का भी एक मसला उठाया है। इस पर सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने बताया कि अब वेब मीडिया और Social Media पर अवांछित गतिविधियों पर नियंत्रण के लिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स 2021 को बनाया गया है, लेकिन इसके प्रावधानों को अलग-अलग मीडिया संस्थानों के दिल्ली, बॉम्बे, मद्रास, कोलकाता और केरल में हाईकोर्ट में चुनौती दे दी गई है। कुछ मामलों में हाईकोर्ट ने मीडिया के खिलाफ कार्रवाई पर रोक भी लगा दी है। ऐसे में मेहता ने निवेदन करते हुए कहा है कि केंद्र सरकार ने सभी मामलों की Supreme Court में एक साथ सुनवाई के लिए आवेदन दिया है, उसे कोर्ट जल्द ही सुने। और सिद्धार्थ शुक्ला टेलीविजन जगत का एक ऐसा जाना माना चेहरा जिनकी पॉपुलैरिटी ने हाल ही में एक नया मुकाम हासिल किया है। सिद्धार्थ अपने करियर की बुलंदियों पर ही थे, उनके फैन सिद्धार्थ के नए प्रोजेक्ट्स के इंतजार में थे, पर किसने सोचा होगा कि सक्सेस की दहलीज पर आकर सिद्धार्थ दम तोड़ देंगे। बता दें कि सिद्धार्थ का निधन हो गया है और हार्ट अटैक की वजह से निधन हुआ है। बता दें चलें कि सिर्फ टेलीविजन ही नहीं बल्कि बॉलीवुड इंडस्ट्री के लिए भी ये दिन बेहद ही ज्यादा दुखद है। आपको बता दें चलें, मुंबई में हार्ट अटैक के कारण सिद्धार्थ की मौत हो गई है। तो वहीं सुबह जब सिद्धार्थ शुक्ला नींद से नहीं जगे तब उनके परिजनों ने उन्हें उठाने की कोशिश की और ऐसे मुंबई के कूपर अस्पताल उन्हें ले जाया गया, जहां पर उन्हें मृत घोषित कर दिया गया है। कपूर कूपर अस्पताल के मुताबिक सिद्धार्थ शुक्ला को जब वहां लाया गया था तब तक उनकी मृत्यु हो चुकी थी। घर से जब सिद्धार्थ को ले जाया गया तब भी अस्पताल में डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया था। शुरुआती रिपोर्ट्स के अनुसार सिद्धार्थ की मृत्यु का कारण हार्ट अटैक बताया जा रहा है। हालांकि उनका पोस्टमार्टम भी अभी जारी है। साथ ही पांच डॉक्टरों की टीम सिद्धार्थ का पोस्टमार्टम कर रही है और कल सिद्धार्थ का अंतिम संस्कार हो सकता है। पंजाब कांग्रेस में घमासान के बीच अब नवजोत सिंह सिद्धू दिल्ली पहुंचे थे, मगर चर्चा है कि वो उन्हें नेतृत्व की तरफ से मिलने का समय नहीं मिला है। बताते चलें, इसके बाद अब सिद्धू पंजाब वापस लौट आए हैं और इसी बीच कांग्रेस पार्टी नेतृत्व हाल ही की घटनाओं की वजह से नवजोत सिंह सिद्धू से नाराज भी बताया जा रहा है। ताजा जानकारी के मुताबिक बताया ये जा रहा है कि पिछले दो तीन दिनों में नहीं, पर करीब हफ्तों भर पहले भी नवजोत सिंह सिद्धू ने कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से मिलने का वक्त मांगा था, मगर सोनिया गांधी ने इस वजह से सिद्धू को वक्त नहीं दिया था क्योंकि पंजाब को लेकर हरीश रावत अलग-अलग नेताओं से चर्चा कर रहे थे। गौरतलब है कि हाल ही में सिद्धू के सलाहकार ने भी कश्मीर को लेकर एक विवादित बयान दिया था, जिसकी आलोचना मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने भी की थी। विवाद बढ़ने पर सिद्धू के सलाहकार ने इस्तीफा भी दे दिया था, लेकिन इसके बावजूद सिद्धू Twitter पर लगातार मुख्यमंत्री पर निशाना साधते रहे। इसी बीच अब खुद कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी कैप्टन अमरिंदर सिंह को फोन करके उनसे कहा था कि आप पार्टी के लिए चुनाव जीतने पर ध्यान दें, हम चाहते हैं कि आप कांग्रेस के लिए चुनाव जीते।